Welcome है आप सभी का आज की इस वीडियो में। आज हम बात करेंगे Crypto Market के बारे में, क्या कुछ हाल Crypto Market के चल रहे हैं और क्या कुछ हो सकता है नेक्स्ट मूव और क्या कुछ कर रहे हैं ऑल्ट कॉइन्स, क्या अपडेट्स आ रही हैं, सभी अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी को very good morning, I hope आप सब अच्छे होंगे। और Crypto Market देखें तो अच्छा चल रहा है, बिटकॉइन की कोशिश पूरी चल रही है कि बीस हज़ार डॉलर को जो है फिर से टच किया जाए। और क्योंकि अगर आप देखोगे nine hundred and forty three billion dollar पे आ चुके हैं। देखो एक तरफ तो सितंबर जाने वाला है, यहाँ पे सितंबर का एंड होने वाला है, ठीक है, और दूसरी तरफ अक्टूबर मंथ स्टार्ट होने वाला है। आपको पता है सितंबर की हिस्ट्री क्या रही है और सितंबर ने इस सितंबर में भी हिस्ट्री रिपीट हुई है। तो बिटकॉइन पूरी हिस्ट्री रिपीट कर रहा है। अगर हिस्ट्री रिपीट होती है तो अक्टूबर का मंथ काफ़ी अच्छा होने वाला है। ये चीज़ आप सबको पता है कि अक्टूबर के मंथ में काफ़ी अच्छी रैली हमने देखी है, आ, सिर्फ अगर हम दो मंथ छोड़ दें तो। लेकिन जिस तरह के मूवमेंट ये सितंबर के एंड में आ रहे हैं, बीस हज़ार डॉलर बिटकॉइन ने टच किया, फिर फेड के जो चेयरमैन है उनकी तरफ से कुछ अपडेट्स आए, कुछ स्टेटमेंट आए रेगुलेशंस को लेके, डीफाई को लेके, मार्केट फिर से थोड़ा सा नीचे गया, बिटकॉइन फिर से रीटेस्ट करने गया, ठीक है। अभी जो है बिटकॉइन फिर से उन्नीस हज़ार पाँच सौ पे चल रहा है और कोशिश है बीस हज़ार पे आने पे। लेकिन जिस तरह की फ्लक्चुएशंस इस टाइम पे देखने को मिल रहे हैं सितंबर एंड में, तो कहीं ना कहीं पॉसिबिलिटीज़ हैं अक्टूबर में मार्केट अच्छा चल सकता है, बिटकॉइन के लेवल अच्छे खासे हमको देखने को मिल सकते हैं। अभी 943 बिलियन डॉलर पे चल रहे हैं, 3.1% ग्रीन में है मार्केट। और यहाँ पे बिटकॉइन के जो लेवल चल रहे हैं वो 19,518 पे आ चुका है बिटकॉइन, और ये कल रात से ही लेवल चल रहे हैं, मेंटेन करके रखा है। अगर ये एरिया ब्रेक करता है बिटकॉइन तो सीधा फिर हम इसको twenty two, twenty thousand dollar, twenty thousand three hundred, four hundred dollar भी देख सकते। ये उन्नीस हज़ार पाँच सौ, छः सौ को ब्रेक करना बहुत ज़रूरी है बिटकॉइन के लिए, तभी हम बीस हज़ार तीन सौ, चार सौ पे बिटकॉइन को देख पाएंगे, ठीक है। अठारह हज़ार छः सौ दस तक लेवल गए, उन्नीस हज़ार छः सौ तक लेवल भी हिट कर गया, सात सौ तक के भी लेवल हिट किया। तो बहुत ज़रूरी है इस एरिया को ब्रेक करे बिटकॉइन, और ऊपर जाता है तो फिर अच्छी हमको जो है मार्केट दिख सकती है अक्टूबर में। और ऊपर जाके सितंबर की क्लोजिंग अच्छी खासी होती है तो फिर वहाँ पे जो है अक्टूबर मंथ अच्छा रह सकता है, ठीक है। और ये है बिटकॉइन का चार्ट। ये बिटकॉइन का चार्ट अगर आप देखो 18,700 से बिटकॉइन के जो लेवल चल रहे हैं उन्नीस हज़ार छः सौ पाँच सौ तक यहाँ पे आए हैं। तो सबसे पहले अगर आप देखो यहीं पे मेंटेन करके रखा है बिटकॉइन ने खुद को, ठीक है। तो ये अच्छी बात है, अगर यहाँ से ब्रेक करता है तो फिर बिटकॉइन और भी ऊपर जा सकता है। इसके अलावा बिटकॉइन के साथ साथ बिटकॉइन खुद चार परसेंट ऊपर है, तो इथीरियम भी फोर परसेंट ऊपर चल रहा है, थर्टीन फोर्टी वन के लेवल पे इथीरियम चल रहा है।
और अगर हम बी एन बी कॉइन देख लें, टू एटी फोर डॉलर पे Binance कॉइन की रेंज चल रही है, zero point forty four dollar. X R P Ripple चल रहा है, ये भी फोर परसेंट फाइव परसेंट सभी कॉइन्स। कार्डेनो भी जीरो पॉइंट फोर्टी थ्री पे चल रहा है। सबसे बड़ी बात, अब एक्स आर पी रिपल और कार्डेनो के जो लेवल हैं सेम सेम हो चुके हैं, ठीक है। पहले X R P Ripple zero point thirty two, thirty one, thirty three इस रेंज में था, लेकिन पिछले कुछ दिन में रैली आई है एक्स आर पी की, वो अब ले आई है एक्स आर पी को ज़ीरो पॉइंट फोर्टी फोर पे। सोलाना थर्टी टू डॉलर पे चल रही है, डॉज कॉइन zero point zero six zero पे चल रहा है। ओवरऑल बिटकॉइन के साथ साथ फोर टू फाइव परसेंट सभी ऑल्ट कॉइन्स में मूव हमको देखने को मिल रहा है, ठीक है। shiba inu अभी भी फोर्टी नंबर पे बना हुआ है, थर्टी नंबर पे पॉलीगॉन मैटिक है six point five six billion dollar के साथ और सिक्स पॉइंट थर्टीन बिलियन डॉलर का है shiba inu का। तो अगर shiba inu को बारह नंबर पे जाना है तो यहाँ पे एक अच्छी रैली दिखानी होगी, तभी जो है shiba inu है आपको बारह नंबर पे दिख सकता है, ठीक है। मार्केट कैप में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है तो बारह तक भी पहुँच सकता है। और अच्छी रैली दिखती है अक्टूबर में तो ग्यारह पर ही पहुँच सकता है। तो क्या कुछ हाल है shiba inu के? अगर हम देखें shiba inu की जो सीरीज़ है वो इलेवन सेवनटीन की सीरीज़ चल रही है, है ना, टू परसेंट डाउन चल रहा है और सत्रह लाख एटी थ्री थाउजेंड लोगों की नज़र में shiba inu है। Zero point four time zero ten eighty five के लेवल से इलेवन फोर्टी फोर तक shiba inu के लेवल गए हैं लास्ट ट्वेंटी फोर आवर में। ये कुछ हाल चल रहे हैं shiba inu के बिटकॉइन के साथ साथ, ठीक है। लेकिन एक बड़ा मूव हमको दिखा था कल, एक जो स्पाइक है वो दिखा था, ठीक है, ज़्यादा तो बड़ा नहीं था, लेकिन जिस तरह के ये स्पाइक आ रहे हैं ना shiba inu में, तो सिग्नल क्लियर है। और कल जो Whales ने बाइंग किया है तो फिर कहीं ना कहीं एक अच्छा खासा लेवल shiba inu अक्टूबर में हमको दिखा सकता है। तो अगर हम ट्रेडिंग वॉल्यूम देखें shiba inu का, इस टाइम पे क्या कुछ ट्रेड हो रहा है, कितना कुछ चल रहा है, ज़्यादा कुछ ट्रेड नहीं हो रहा है, ठीक है। सिक्स पॉइंट वन बिलियन डॉलर के साथ shiba inu का जो चार्ट है आप देखो चौबीस घंटे में बुलिश चार्ट एकदम से, है ना। तो यही कुछ चीज़ें अभी चल रही हैं shiba inu के और क्रिप्टो मार्केट की। शुरुआत भी हम करेंगे shiba inu की लास्ट 24 आवर की बर्निंग से, और लास्ट 24 आवर की जो बर्निंग है वो कल से कम हुई है, ठीक है, जिसकी वजह से बर्न रेट नेगेटिव में है और 6 मिलियन के अराउंड जो है यहाँ पे टोकन्स बर्न हुए हैं लास्ट 24 आवर में shiba inu. नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है safemoon को लेके। SafeMoon now on top 10 purchase token among 500 biggest BSC whale in the last 24 hour. तो safemoon भी अब Whales की लिस्ट में आता जा रहा है, ठीक है। काफ़ी टाइम के बाद safemoon को लेके इस तरह की चीज़ें हमको देखने को मिल रही हैं, क्योंकि safemoon कहीं ना कहीं 2021 में सिक्का चलता था safemoon का, और बियर मार्केट में थोड़ा सा जो है यहाँ पे शांत सी हो गई है safemoon जब से safemoon का we to आया। लेकिन अब now on top 10 purchase token की लिस्ट में आ चुकी है। अगर पाँच पाँच सौ बिगेस्ट इथीरियम वेल की बात करें तो ये बहुत बड़ा नंबर है कि 500 बड़ी बड़ी Whales यहाँ पे परचेज कर रही हैं safemoon को।
और इसका रिजल्ट भी यहाँ पे आप देख सकते हो, B N B whale Anna Mary है ना, ब्रेंडन जस्ट बोट, यहाँ पे अगर आप देखो बहुत बड़ी क्वांटिटी 7.9 मिलियन safemoon भी यहाँ पे खरीद लिए इस बी एन बी वेल ने। तो क्या सिग्नल यहाँ पे Whales दे रही हैं, क्या safemoon के अंदर कुछ होने वाला है, है ना। तो safemoon का प्राइस भी हम देखेंगे, लेकिन अगर आप देखो 7.9 मिलियन कॉइन्स जो है safemoon के एस एफ एम भी आप बोल सकते हो, 2.4 मिलियन डॉलर। तो 7.9 बिलियन कॉइन्स खरीदे हैं वेल ने, मिलियन नहीं है बिलियन का नंबर है यहाँ पे। और ये जो वैल्यू है 2.4 मिलियन डॉलर की है। मतलब इतनी बड़ी क्वांटिटी में Whales का safemoon को खरीदना, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ safemoon के अंदर भी हो सकता। तो बिल्कुल safemoon के प्राइस की बात कर लें तो यहाँ पे 0.024 इसका इंडियन रुपीज़ में प्राइस चल रहा है, 2% अभी ग्रीन में चल रही है मार्केट के सिनेरियोज के हिसाब से, और 0.00029 यहाँ पे चल रहा है डॉलर्स में, मतलब तीन जीरो आ रही है डॉलर के प्राइस में और वन जीरो आ रही है इसकी इंडियन रुपीज़ में। तो जिस तरह से वेल ने परचेज किए हैं तो कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में safemoon में कुछ हलचल हमको देखने को मिल सकती है, क्योंकि नीचे के नंबर शानदार नहीं है जब से safemoon we to आया। और अगर हम इसका हाई लो देख लें तो ऑल टाइम हाई 5 जनवरी को इसने लगाया था 0.25 का इसी साल, और 25 मार्च को इसने अपना ऑल टाइम लो हिट किया था, वहाँ से 18% ही ऊपर चल रही है और 90% अपने ऑल टाइम हाई से डाउन चल रही है। अवेलेबल सप्लाई है 561 बिलियन की, तो थोड़ा सा safemoon पे भी नज़र रखें। नेक्स्ट है Baby Dogecoin को लेके, और Baby Dogecoin भी कहीं ना कहीं मोस्ट यूज्ड स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट की लिस्ट में है अगर हम टॉप 500 BSC Whales की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाने वाला स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट की लिस्ट में आता है Baby Dogecoin. और एक बहुत बड़ी बात है कि Whales, BSC Whales के अंदर कहीं ना कहीं BSC Whales का आप चहीता कह सकते हो Baby Dogecoin को। और ये अच्छी बात है, जितना बे-, Baby Dogecoin ट्रेड होगा Whales के अंदर, जैसे shiba inu इथीरियम Whales में होता है, तो बेबी डॉज अगर BSC Whales का चहीता बनता है तो अच्छी बात है Baby Dogecoin के लिए, ठीक है। तो 500 इथीरियम Whales की बात कर लें, BSC Whales की बात कर लें, तो Baby Dogecoin once again a most use smart contract among the top 500 BSC whales in the last 24 hours. तो NFT वर्ल्ड के अंदर आज एक बहुत बड़ी चीज़ हुई है, someone just paid 4.5 million dollar for CryptoPunks Ethereum NFT despite bear market. तो ये जो एक NFT है क्रिप्टो पंक, ठीक है, बहुत फेमस, अ, NFTs का अगर जहाँ तक नाम आता है, और it is the fourth highest CryptoPunk sale when measured in Ethereum, और a surprising pickup in a time of declining NFT sales. तो पिछले कुछ टाइम से NFTs की जो मार्केट है वो गिर रही है, लेकिन इस मार्केट डाउन के अंदर NFTs की आप देखोगे क्रिप्टो पंक NFT जिसकी रैंक है 2924 sold for nearly 4.5 million dollar worth of Ethereum today. मतलब 3300 अराउंड 300 इथीरियम ठीक है टोटल, और 4.5 मिलियन डॉलर का ये एनएफटी जो है बिका है, सेल हुआ है, एक बहुत बड़ा नंबर है 4.5 मिलियन डॉलर। किसी ने 3300 इथीरियम में जो है यहाँ पे खरीद लिया इस एनएफटी को, crypto punk NFT 2924। Last and final update की बात करें तो वो है क्रिप्टो डॉट कॉम एक्सचेंज की तरफ से, और क्रिप्टो डॉट कॉम ने दो कॉइन्स की लिस्टिंग की है। एक है गारी टोकन, और गारी की बड़ी एक्सचेंज के ऊपर लिस्टिंग होती हुई पिछले कुछ टाइम से ये एकदम से नीचे गिरा था, ठीक है। एक तो गारी लिस्ट हुआ है और एक हुआ है मीना, तो दो कॉइन्स हैं, न्यू लिस्टिंग हुई है मीना और गारी टोकन की यहाँ पे क्रिप्टो डॉट कॉम एक्सचेंज के ऊपर। तो यही कुछ आज की cryptocurrency news and updates थी। बाकी अपडेट आपको टेलीग्राम पे मिलती रहेंगी, तो ज्वाइन ज़रूर कर लेना, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लेना, कोई भी अपडेट आपसे मिस नहीं होना चाहिए। किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट करने से पहले अपनी जो रिसर्च है आप वो ज़रूर करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।